ये खबर दिल्ली एनसीआर के नामी बिल्डर M3M से जुड़ी है। दरअसल इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने M3M के प्रमोटर रूप कुमार बंसल को गिरफ्तार कर लिया है। उन्हें काले धन को सफेद बनाने के मामले में गिरफ्तार किया गया है। सूत्रों के मुताबिक रुप बंसल को गुरुवार को ही गिरफ्तार कर लिया गया था, जिसके बाद M3M और IREO बिल्डर की मुश्किलें और बढ़ गई है। ईडी ने हाल ही में IREO ग्रुप और M3M ग्रुप के ठिकानों पर छापेमारी की थी। ये कार्रवाई निवेशकों से 400 करोड़ रुपए की हेराफेरी करने के आरोप में हुई थी। इस तलाशी अभियान के दौरान Ferrari, Lamborghini, Land Rover, Rolls Royce, Bentley और मर्सिडीज मेबैक जैसी लग्जरी कारों समेत 5.75 करोड़ रुपए के आभूषण, 15 लाख रुपए की नकद राशि और विभिन्न आपत्तिजनक दस्तावेज, डिजिटल साक्ष्य और बही खाते जब्त किए गए थे। ईडी के मुताबिक M3M ग्रुप के मालिक, कंट्रोलर और प्रमोटर बसंत बंसल, रूप कुमार बंसल, पंकज बंसल और अन्य प्रमुख व्यक्ति जानबूझकर जांच से बचते रहे। तभी दिल्ली और gurugram में सात स्थानों पर छापेमारी की गई थी। ईडी निवेशकों और ग्राहकों के फंड को डाइवर्ट और हेराफेरी करने के लिए उनके खिलाफ दायर कई एफआईआर के आधार पर IREO ग्रुप की जांच कर रहा है। ईडी की जांच से पता चला है कि M3M समूह के माध्यम से सैकड़ों करोड़ रुपए की एक महत्वपूर्ण राशि का गबन किया गया था। एक लेन देन में M3M समूह ने कई परतों में कई शेल कंपनियों के माध्यम से IREO समूह से लगभग 400 करोड़ रुपए प्राप्त किए। ईडी ने कहा था कि लेन देन को IREO की बुक्स में डेवलपमेंट के लिए भुगतान के रूप में दिखाया गया था। ईडी ने आगे उल्लेख किया कि जमीन का मालिकाना हक M3M समूह के पास था, जिसका मार्केट रेट लगभग 400 करोड़ रुपए था। शुरुआत में M3M ग्रुप ने 10 करोड़ रुपए के भुगतान पर पांच शेल कंपनियों को जमीन के डेवलपमेंट अधिकार बेचे। ईडी ने बताया, ये दावा किया गया था कि इन पांच कंपनियां का आपस में ताल्लुक नहीं है। हालांकि जांच से पता चला कि ये पांच मुखौटा कंपनियां M3M द्वारा चलाई गई थीं। इसके बाद इन कंपनियों ने तुरंत उसी भूमि के डेवलपमेंट के अधिकार लगभग 400 करोड़ रुपए में IREO ग्रुप को बेच दिए। पांच शेल कंपनियों ने कई शेल कंपनियों और लेयर्स के माध्यम से M3M ग्रुप को फंड ट्रांसफर किया। ईडी ने यह भी कहा कि सभी शेल कंपनियों का मालिकाना हक और संचालन M3M ग्रुप द्वारा इसके प्रमोटरों बसंत बंसल, रूप कुमार बंसल और उनके परिवार के सदस्यों के निर्देशन में किया गया था। अधिकारी ने कहा, इस तरह IREO और M3M ने लगभग 400 करोड़ रुपए की हेराफेरी की, जो निवेशकों और ग्राहकों के थे। इस अपराध की इनकम M3M समूह के पास रही, जिसका उपयोग अन्य निवेशों और देनदारियों का भुगतान करने के लिए किया गया था। दूसरी ओर IREO समूह ने भूमि को विकसित करने के लिए कोई प्रयास नहीं किया और हर साल निवेश को बट्टे खाते में डालना शुरू कर दिया। आपको ये खबर कैसी लगी Reporter Ji पर कमेंट्स कर जरूर बताएं।